एक जन फकीर हुआ करते थे जिनका नाम था रिज्ञाई एक दिन वह एक गाउं के रास्ते से गुजर रहे थे तभी एक आदमी पीछे से आया और उन्हें लकडी से मार कर भागने लगा इस भागा दोड़ी में और रिज्ञाई को चोट कहुचाने के चक्कर में उसके हाथ से लकडी छोड़ गई और वहीं जमीन पर गिर गई रिज्ञाई लकडी उठाकर उसके पीछे दोड़े और कहने लगे मेरे भाई अपनी लकडी तो लेते जा यह सब एक दुकान का मालिक देख रहा था उसने ऐसी बेचितर बात पहले कभी न देखी थी दुकान के मालिक ने कहा पागल हो गए हो क्या वै आदमी तुम्हें लकडी मार कर गया और तुम उसकी लकडी लुटाने के चिंता कर रहे हो रिजहाई ने कहा एक दिन मैं एक पेड़ के नीचे सोड रहा था तभी ब्रक्च से एक साखा मेरे उपर गिर पड़ी तम मैंने ब्रक्च को भी कुछ नहीं कहा था आज इस आदमी के हाथ से लकडी मेरे उपर गिर पड़ी मैं इस आदमी को क्यों कुछ कहूँ उस आदमी को रिजहाई के बात समझ भी नहीं आई क्योंकि उसे तो बच्पन से ही दुनिया को प्रतिसोद और प्रतिविया की द्रश्टी से देखने की आदत पड़ चुकी थी उसने कहा रिजहाई तुम पागल हो बरक्चिसे साखा का गिरना और बात है इस आदमी से लकड़ी तुम्हारे उपर गिरना वही बात नहीं है रिजहाई कहने लगे मेरे लिए तो सदा एक सीही बात रही है और यह कहकर रिजहाई एक दूसरी घटना सुनाने लगे एक बार में एक नाव चला रहा था और एक खाली नाव नदी के बहाओ के करण आकर मेरी नाव से टक्रा गई मेरी नाव को कुछ हानी भी हुई लेकिन मैंने उस खाली नाव को कुछ नहीं कहा लिजहाई ने अपनी कहानी आंगे बढ़ाई एक बार ऐसा हुआ कि मैं किसी और के साथ नाव में बैठा था और एक नाव जिसमें कुछ लोग सवार थे आकर हमारी नाव से टक्रा गई तो वह इंसान जो कि मेरी नाव चला रहा था वह दूसरे नाव वाले को गालियां बखने लगा मैंने उससे कहा अगर नाव खाली होती तब तुम गाली बखते या ना बखते तो उस आदमी ने कहा खाली नाव को क्यों गाली बखता रिजहाई ने कहा गौर से देखो नाव भी एक हिस्सा है इस विराट लीला का वह आदमी जो बैठा है वह भी एक हिस्सा है नाव को माफ कर देते हो आदमी पर इतने कठोर क्यों हो साया दुवह दुकानदार भी नहीं समझा होगा उनकी बात को क्योंकि समझने के लिए बुद्ध हो जाना पड़ता है जो अंगली माल तक को माफ कर दे हम मेंसे कोई भी नहीं समझ बाता है कि माफ करना होता नहीं है यह तो अंदर से आता है और एक बार घटीत हो जाता है तो आप किसी पर दोस्त नहीं लगाते बस माफ करते हैं क्योंकि रिजाई कहते हैं कि सब उस बिराट की लिला है सब उस बिराट का हिस्सा है ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सबस्क्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में